करन जोहर के सामने बड़े से बड़ा स्टार काम करना चाहता है करन जोहर के सामने बड़े बड़े स्टार्स टांट्रम्स दिखाने से भी बच्चते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं एक बार सलमान ने करन जोहर को सब के सामने रुला दिया था दरसल बात है साल 1998 की जब करन जोहर फिल्म कुछ-कुछ होता है कि जरिये बॉलिवुड में ऐस डिरेक्टर डेब्यू एंट्री कर रहे थे ये सभी को पता है कि इस फिल्म में काजोल और शारुक लीड रोल में नजर आये थे और सपोर्टिंग रोल में रानी मुखर जी और सलमान ने काम किया था सलमान वाले रोल के लिए कोई भी बड़ा आक्टर राजी नहीं हो रहा था बाद में सलमान ने इस रोल को प्ले किया था लेकिन शूटिंग के दोरान एक वाक्या ऐसा हुआ जहां सलमान के आगे करन जोहर के आंसू निकल गए थे कुछ-कुछ होता है कि सेट का ये किसा खुद करन जोहर ने एक इंटर्व्यू में सुनाय था साजन जी घर आये गाने की शूटिंग का माहौल बना हुआ था सेट पर असिस्टेंट डिरेक्टर से लेकर क्रू मेंबर्स और बैक्राउं डांसर्स की लंबी फौज थी करन सलमान की एंटरी को कभी नहीं भूलने वाल पल बनाना चाहते थे तै हुआ था कि सलमान गाने की ट्यून पर सूट पहन कर एंटरी करेंगे लेकिन तब ही सलमान ने कुछ ऐसा कहा कि सेट पर माहौल ही बदल गया सलमान खान जैसे ही सेट पर आये उन्होंने सीन समझा और कहा कि उन्हें लगता है कि अमन महरा का किरदार विदेश से आया तो उसे सूट की जगा शॉट्स में एंटरी लेनी चाहिए ये बात सुनकर करन जोहर के होश उड़ गए उन्होंने सलमान को समझानी की कोशिश की कि शादी का माहौल है ऐसे में शॉट्स में एंटरी अजीब लगेगी लेकिन सलमान अपनी बात पर अडे रहे उन्होंने कहा कि वो तैय कर चुके हैं कि एंटरी तो शॉट्स में ही लेंगे करन जोहर सलमान जैसे सूपर स्टार को नाराज नहीं करना चाहती थी सलमान की जिद वैसे भी जग जाहिर है करन को लगने लगा कि इस सीन के कारण उनकी फिल्म बुरी तरह से पिट सकती है उनकी आँखों में आसु आ गए कई बार समझाने के बाद भी जब सलमान नहीं माने तो करन चुप हो गए और थोड़ी देर के लिए एक कोने में जाकर बैठ गए और रोने लगे बाद में सलमान ने करन को बुलाया और कहा कि वो मजाग कर रहे थे पहली फिल्म है इसलिए वो दोस्त होने के नाते उन्हें स्टार्स के टैंट्रम्स के लिए तयार कर रहे थे सल्मान के ऐसा कहते ही करन जोहर के चेहरे पर भी मुस्कुराहट आ गई सेट पर फिर से माहौल खुशनुमा हो गया और फिर वही हुआ जो करन चाहते थे तो ये था सल्मान और करन जोहर से जुड़ा वो किस्सा जिसके बारे में शायद ही लोग जानते है बता दें ये फिर्म काफी बड़ी हिट साबित हुई थी और इस फिल्म के लिए सल्मान को सपोर्टिंग रोल के लिए अवार्ड भी मिला था वैसे आपका इस खबर पर क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और बॉलिवुट से जुड़ी खबरों को जानने के लिए हमारे साथ बने रहे